Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लेकर के आए हैं सीबीएसई क्लास ट्वेल्व को History को, जिसमें History का चैप्टर पहला है और इस चैप्टर से हम महत्वपूर्ण क्वेश्चन को लेकर के आए हैं। इस चैप्टर है ईंट मानके तथा अस्थियाँ यानी हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता चैप्टर से हम महत्वपूर्ण क्वेश्चन को लेकर के आए हैं क्लास ट्वेल्व सीबीएसई History. तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन है हड़प्पा सभ्यता। तो सबसे पहले हम लोग हड़प्पा के बारे में जानते हैं, क्योंकि हड़प्पा सभ्यता इस चैप्टर से हम लोग, हम जब लोग क्वेश्चन करेंगे तो इससे पहले तो हड़प्पा के बारे में जानना जरूरी होता है। तो सबसे पहले हड़प्पा के बारे में जानता है। तो हड़प्पा की खोज का मुख्य श्रेय पुरातात्विक स्रोतों को जाता है। इसका हड़प्पा की खोज का हड़प्पा संस्कृति का उदय ताम्रपाषाणिक पृष्ठभूमि में भारतीय उपमहादेश के पश्चिमोत्तर भाग में हुआ। हड़प्पा सभ्यता ताम्र ताम्रपाषाण ताम्रपाषाण सभ्यता थी, ताम्रयुगीन सभ्यता थी हड़प्पा सभ्यता। इसका नाम हड़प्पा संस्कृति पड़ा क्योंकि इसका पता सबसे पहले 1921 ईस्वी में पाकिस्तान के पंजाब, अभी पाकिस्तान में है, तो पंजाब प्रांत में अवस्थित यह है हड़प्पा नामक आधुनिक स्थल, अभी पंजाब में है। और सर जॉन मार्शल और सर मॉर्टिमर व्हीलर जैसे जो जैसे ख्याति पुरातत्वविदों ने हड़प्पा की बस्तियों की खुदाई की है। सर जॉन मार्शल और सर मॉर्टिमर व्हीलर दोनों मिल करके। तो इन विद्वानों ने वहां मिले भौतिक अवशेषों को गहराई से अध्ययन किया, क्योंकि उन अवशेषों पर लिखे शब्दों को पढ़ा नहीं जा सकता था, पढ़ा नहीं जा सकता था। वो जो शब्द लिखे हुए थे जो अवशेष पे, उसको पढ़ा नहीं जा सकता था। तो इसलिए इन्होंने बहुत ही गहन से अध्ययन किया। इसलिए हड़प्पा के लोगों द्वारा प्रयोग किए गए शिल्प अवशेषों के अध्ययन के आधार पर ही निष्कर्ष निकाले जा सकते थे, क्योंकि जो लिपि थी उसको पढ़ा नहीं जा सकता था। तो परिपक्व हड़प्पा संस्कृति का केंद्र स्थल पंजाब और सिंध के मुख्य रूप से सिंधु घाटी में पड़ता है। इसका फैलाव उत्तर में जम्मू कश्मीर मांडा, ये उत्तर हो गया, उत्तर से दक्षिण और पूरब से पश्चिम। तो उत्तर में मांडा हो गया जो जम्मू कश्मीर में पड़ता है, तो उत्तर में जम्मू कश्मीर यानी मांडा से लेकर के दक्षिण में नर्मदा के मुहाने पर दायमाबाद, यहाँ पर दायमाबाद हो गया, दायमाबाद दक्षिण में। तो दायमाबाद पर उत्तर में मांडा जम्मू कश्मीर और नीचे दक्षिण में दायमाबाद तक अवस्थित है। और ये हड़प्पा सभ्यता। और अगर पूरब और पश्चिम को देखते हैं तो पश्चिम में बलूचिस्तान, पश्चिम में बलूचिस्तान से लेकर के बलूचिस्तान के मकरान समुद्र तट, सुतकांग डोर जिसको बोलते हैं, सुतकांग डोर तक है हड़प्पा सभ्यता। पश्चिम में सुतकांग डोर, सुतकांग, सुतकांग डोर।
तो सुतकांग डोर पश्चिम में और पूरब में अगर हम इसको देखें तो पूरब में मेरठ में उत्तर पूर्व कोना इस तरह से जाता है, ऐसे ये बना हुआ है ट्रायंगल के जैसा, इस तरह इस तरह का इसका शेप बना हुआ है, इस तरह का। तो पश्चिम में सुतकांगडोर यहाँ पर, और पूरब में अगर हम देखें तो मेरठ में आलमगीरपुर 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 तक यह फैला हुआ है। यह समुच्चा क्षेत्र जो है त्रिभुज के आकार का है, त्रिभुज के आकार का यह क्षेत्र बना हुआ है हड़प्पा सभ्यता का क्षेत्र। और इसका पूरा क्षेत्रफल लगभग बारह बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर तक फैला हुआ है। उत्तर से उत्तर पूरब पश्चिम से पूरा यह क्षेत्र बारह लाख निन्यानवे हज़ार छः सौ वर्ग किलोमीटर के बीच यह फैला हुआ है हड़प्पा। तो ये हड़प्पा सभ्यता जो है उसी चैप्टर से हम महत्वपूर्ण क्वेश्चन को लेकर के आए हैं। तो 1926 ईस्वी में सबसे पहले इस टीले को उल्लेख चार्ल्स मैमन ने किया था। हड़प्पा का जो टीला है उसको चार्ल्स मैमन ने सबसे पहले 1826 में इसका उल्लेख किया था और 1850 से 70 तक तक कनिंघम ने इस टीले का सर्वेक्षण किया था। उसके बाद दयाराम साहनी ने दयाराम साहनी ने जॉन मार्शल की अध्यक्षता में इसको खोजा 1921 ईस्वी में हड़प्पा को दयाराम साहनी के द्वारा जॉन मार्शल की अध्यक्षता में इसको खोजा गया था 1921 ईस्वी में 1921 में। और पश्चिम पंजाब के मोंटगोमरी जिले में स्थित है हड़प्पा, रावी नदी के बाएं तट पर स्थित है। हड़प्पा सभ्यता दो भागों में विभाजित है, पूर्वी भाग में निचला शहर और पश्चिमी भाग में गढ़ी, जिसको ये बोलते हैं। तो ये है हड़प्पा सभ्यता। और इसी चैप्टर से हम देखते हैं आज का महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता में मनके बनाने के लिए प्रयुक्त पदार्थों की सूची बनाइए, चर्चा करें कि इन पदार्थों को कैसे प्राप्त किया जा सकता था। तो मानकों के निर्माण में प्रयुक्त पदार्थों की विविधता उल्लेखनीय है। कर्नियन यानी सुंदर लाल रंग का जो होता है, जैस्पर, स्फटिक, क्वार्ट्ज तथा सेल खड़ी जैसे पत्थर, तांबा, कांसा और सोने जैसे धातुएं तथा शंख, फयांस और पक्की मिट्टी सभी का प्रयोग मनके बनाने में होता था। दो तरीके जिनके द्वारा हड़प्पावासी शिल्प उत्पादन हेतु माल प्राप्त करते थे। तो दो तरीका में पहला तरीका है, उन्होंने नागेश्वर और बालाकोट में जहां शंख आसानी से उपलब्ध था वह बस्तियां स्थापित थी। और दूसरा है, उन्होंने राजस्थान में खेतड़ी अंचल तांबे के लिए तथा दक्षिण भारत में सोने के लिए जैसे क्षेत्रों में अभियान भेजा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, अन्य सभ्यता की अपेक्षा, अन्य सभ्यता की अपेक्षा सिंधु घाटी की सभ्यता के विषय में हमारी जानकारी कम क्यों है, अपने तर्क में व्याख्या कीजिए। अन्य सभ्यता के अपेक्षा सिंधु घाटी की सभ्यता के विषय में हमारी जानकारी कम है, क्या कारण है? तो अन्य सभ्यता की अपेक्षा सिंधु घाटी की सभ्यता के विषय में हमारी कम जानकारी है, उसका कारण में पहला कारण है कि उस काल की लिपि आज तक पढ़ी नहीं जा सकी। लिपि जो थी, हड़प्पा सभ्यता की जो लिपि थी उसको अभी तक नहीं पढ़ा जा सका सका, जिसके चलते जिसके चलते इसकी जानकारी हमें कम है। और दूसरी बात है कि केवल पुरातात्विक अवशेषों का अध्ययन करते हुए अनुमान के आधार पर ही सिंधु घाटी सभ्यता के विषय में सभ्यता का समय और विकास आदि का ज्ञान प्राप्त कर पाए हैं, जबकि अन्य सभ्यताओं के संबंध में जानकारी का मुख्य आधार उनकी लिपि का पढ़ा जाना है। तो यही एक कारण था, ये कारण है सिंधु घाटी सभ्यता के विषय में कम जानकारी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के अध्ययन के दौरान कनिंघम के मन में क्या भ्रम था। तो आरंभिक बस्तियों की पहचान करने के लिए उन्होंने चौथी से सता, सातवीं शताब्दी ईस्वी के, के बीच उपमहाद्वीप में आए चीनी बौद्ध तीर्थयात्रियों द्वारा छोड़े गए वृत्तांतों का प्रयोग किया कनिंघम ने। और दूसरा बात यह है कि वहां तक कि कनिंघम की मुख्य रुचि भी आरंभिक ऐतिहासिक लगभग छठी शताब्दी ईसा पूर्व से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व तक उसके बाद के कालों से संबंधित पुरातत्व में थी। छठी शताब्दी में लोहे की खोज हुआ था, इससे पहले लोहा का खोज नहीं किया गया था, लोहे के बारे में जानकारी नहीं थी, तो छठी शताब्दी में लोहे की खोज हुई। और इसके बाद कृषि कार्य में बहुत ही बहुत ही उन्नत का हुआ, बहुत ही उन्नति हुआ, बहुत ही डेवलपमेंट हुआ। और तीसरा कारण है कि कई और लोगों की तरह ही उनका भी यह मानना था कि भारतीय इतिहास का, कनिंघम का यह मानना था कि भारतीय इतिहास का प्रारंभ गंगा की घाटी में पनपे पहले शहरों के साथ ही हुआ था, ये कनिंघम का मानना था। तो कनिंघम के हड़प्पा सभ्यता के अध्ययन के दौरान कनिंघम के मन में यही कारण से भ्रम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, हड़प्पा सभ्यता के अध्ययन के दौरान मार्शल और कनिंघम के द्वारा अपनाए गए तकनीक में क्या अंतर था? तो मार्शल पूरा स्थल के स्तर विन्यास को पूरी तरह अनदेखा कर पूरे टीले में समान परिमाण वाली नियमित क्षैतिज इकाइयों के साथ साथ उत्खनन करने का प्रयास करते थे। और इसका यह अर्थ हुआ कि अलग अलग स्तरों से संबंध होने पर भी एक इकाई विशेष से प्राप्त सभी पूरा वस्तुओं को सामूहिक रूप से वर्गीकृत कर दिया जाता था। परिणाम स्वरूप इन खोजों के संदर्भ के विषय में बहुमूल्य जानकारी हमेशा के लिए लुप्त हो जाती थी। आई ई एल एम व्हीलर ने इस समस्या का निदान किया। व्हीलर ने पहचाना कि एक समान क्षैतिज इकाइयों के आधार पर खुदाई की बजाय टीले के स्तर विन्यास का अनुसरण करना अधिक आवश्यक था, जबकि मार्शल ने खुदाई के आधार पर उसको अनुसरण करना अधिक समझा और व्हीलर ने खुदाई के बजाय टीले के स्तर पर स्तर विन्यास का अनुसरण करना अधिक समझा। तो ये दोनों में अंतर था, कनिंग मार्शल में और कनिंघम में, मार्शल के अध्ययन में और कनिंघम के अध्ययन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, शवाधान हड़प्पा सभ्यता में व्याप्त सामाजिक विषमताओं को समझने का एक बेहतर स्रोत है, व्याख्या करें। तो समाधान का अध्ययन सामाजिक विषमताओं को परखने की एक विधि है जिसमें हड़प्पा स्थलों से मिले शवाधानों जो सब का दफनाया गया था। तो शवाधानों में आमतौर पर मृतकों के गर्तों में दफनाया जाता था और इन गर्तों की बनावट एक दूसरे से भिन्न होती थी। कुछ कब्रों में कंकाल के पास मृत भांड तथा आभूषण भी मिले हैं। सब के साथ मृतभांड और आभूषण भी उसके साथ दफनाए जाते थे, तो इसका अवशेष मिला है मृतभांड और आभूषण का कुछ कुछ कब्र में, जो इस ओर संकेत करते हैं कि इन वस्तुओं का प्रयोग मृत्युपरांत किया जा सकता है। आ, तो और इस प्रकार से पुरुष एवं स्त्री दोनों के सावधानों में आभूषण मिले हैं। तो इससे अनुमान लगाया जाता है कि इस प्रकार के वस्तु को जो आभूषण और मृदभांड हुआ करते थे उसको मृत्युपरांत भी उपयोग में लाया जाता था, यानी मृत व्यक्ति भी इसको उपयोग में लाता था। इस इस तरह का विश्वास था उस समय के लोगों में, इसीलिए सबके साथ आभूषण और मृदभांड भी दफनाए जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाँ, हड़प्पाई जल निसारण प्रबंध के बारे में लिखें, लेख लिखें। तो इस नगर की एक प्रमुख विशेषता ये थी कि इसका जल निकास जल निकास का प्रबंध था। बहुत ही सुनियोजित नगर थी, सुव्यवस्थित नगर थी, नगरीय सभ्यता थी हड़प्पा सभ्यता। तो इस नगर का सबसे मुख्य विशेषता ये था कि जल निकास का प्रबंध था, जल का जमाव वहाँ पर कहीं पर देखा नहीं गया, इस प्रकार का साक्ष्य नहीं मिला। जल निकास का प्रबंध था। इस नगर की नालियाँ मिट्टी के गारे, चूने और जिप्सम की बनी हुई थी। इसको बड़ी ईंटों और पत्थरों से ढका जाता था। नली नाली जो थी, नालियाँ जो थी खुले नहीं थी और उसको ढक करके रखा जाता था। ढका हुआ नालियाँ नालियाँ थी और जिनको ऊपर उठाकर उन नालियों की सफाई की जा सकती थी। इस तरह का ढका हुआ था जिसको ऊपर उठा करके और समय समय पर सफ़ाई किया जाता था। तो चारों ओर से बाहर की छोटी नालियाँ सड़कों के दोनों ओर बनी हुई थी, सड़क के दोनों ओर छोटी नालियाँ बनी हुई थी, जो बड़ी और पक्की नालियों में आकर मिल जाती थी। छोटी छोटी जो नालियाँ थी, वो बड़ी नालियों में आकर के मिल जाती थी, जो पक्की नाली बनी हुई थी। वर्षा के पानी के निकास के लिए बड़ी नालियों का घेरा ढाई से पाँच फुट तक था। घरों में गंदे पानी के निकास के लिए सड़कों को दोनों ओर गड्ढे बने हुए थे। सड़क पर दोनों ओर गड्ढे बने हुए थे ताकि घरों का जो गंदे पानी हो वह निकास उसको निकाला जा सकते थे निकाला जा सके। तो इस तथ्यों से यह प्रतीत होता है कि सिंधु घाटी के लोग अपने नगरों की सफ़ाई की बहुत ध्यान रखा करते थे। नगर साफ़ सुथरी थी और यह नगरीय सभ्यता थी। सड़क चारों तरफ़ से बना हुआ था, नालियाँ बनी हुई थी, पक्की नालियाँ बना हुई बनी हुई थी, जल जमाव का कोई निशान नहीं था, जल निकास का प्रबंध था पूरी तरह से, अच्छी तरह से, सुनियोजित ढंग से। तो इन सबसे साक्ष्यों से पता चलता है कि सिंधु घाटी के लोग अपने नगरों की सफ़ाई की ओर बहुत ध्यान दिया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन, हड़प्पाई समाज में शासकों द्वारा किए जाने वाले संभावित कार्यों की चर्चा कीजिए। तो हड़प्पाई समाज में शासकों द्वारा जटिल फैसले लेने और उन्हें कार्यान्वित करने जैसे महत्वपूर्ण कार्य किए जाते थे। वे इसके लिए एक साक्ष्य प्रस्तुत करते हुए कहते हैं कि हड़प्पाई पुरातत्व पुरावस्तुओं में असाधारण एकरूपता को ही ले, जैसा कि मृदभांडों, मुहरों, बाटों तथा ईंटों से स्पष्ट है। बस्तियों की स्थापना के बारे में निर्णय लेना, बड़ी संख्या में ईंटों का बनाना, शहरों में विशाल दीवारें, सार्वजनिक इमारतें, उनके नियोजन करने का कार्य, दुर्ग के निर्माण से पहले चबूतरों का निर्माण कार्य के बारे में निर्णय लेना, लाखों की संख्या में विभिन्न कार्यों के लिए श्रमिकों की व्यवस्था करना जैसे महत्वपूर्ण और कठिन कार्य संभवतः शासक ही करता था। कुछ पुरातत्वविद यह मानते थे कि सिंधु घाटी की समकालीन सभ्यता मेसोपोटामिया के समान हड़प्पाई लोगों लोगों में भी एक पुरोहित राजा होता था जो महल में रहता था और लोग उसे पत्थर की मूर्तियों में आकार देकर सम्मान करते थे। संभवतः ऐसा माना जाता है कि धार्मिक अनुष्ठान उन्हीं के द्वारा किया जाता था या फिर कराया जाता था। कुछ पुरातत्वविद इस मत के हैं, इस मत से सहमत हैं कि हड़प्पाई समाज में शासक नहीं थे तथा सभी की सामाजिक स्थिति समान थी। दूसरे पुरातत्वविद यह मानते हैं कि यहाँ कोई एक नहीं बल्कि कई शासक थे, जैसे मोहनजोदड़ो, हड़प्पा आदि के अपने अलग अलग राजा होते थे।
कुछ और यह तर्क देते थे कि यह एक ही राज्य था, जैसा कि पूरा वस्तुओं में समानाओं एक समानता जो मिला है, नियोजित बस्तियों के कच्चे माल, ईंटों के आकार, निश्चित अनुपात तथा बस्तियों के कच्चे माल के स्रोतों के समीप संस्थापित होने से स्पष्ट होता है कि ये कुछ विद्वानों का इस तरह का मानना है कि सभी ए, ए, सभी राज्यों का एक ही राजा हुआ करता था। लेकिन कुछ विद्वानों का मानना था कि नहीं आ, कई एक राजा हुआ करते थे उस समय। तो इस प्रकार से अलग अलग विद्वानों में अलग अलग मतभेद है इस बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं कि आप यह कैसे कह सकते हैं कि हड़प्पा संस्कृति एक नगरीय सभ्यता थी। देखिए तो हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। हम इसको हाँ कह सकते हैं क्योंकि हड़प्पा सभ्यता जो थी बहुत ही सुनियोजित थी। नगर सुनियोजित और धनी आबादी वाले नगर थी हड़प्पा सभ्यता। सड़कें सीधी और चौड़ी थी। घर पक्की लाल ईंटों के बने थे और एक से अधिक मंजिला, एक से अधिक मंजिला वाले भी घर बने हुए थे। प्रत्येक घर में कुआँ और स्नानागार का साक्ष्य भी मिला है और जल निकासी की उत्तम व्यवस्था थी जो मुख्य जल निकासी से जुड़ी हुई थी। तो इससे पता चलता था कि वो साफ सुथरा भी नगर था और इस प्रकार की व्यवस्था से हमें पता चलता है कि ये नगरीय व्यवस्था थी हड़प्पा सभ्यता। तो हड़प्पा नगर में सार्वजनिक भवन देखने को मिलते हैं। लोथल में डॉकयार्ड मिले हैं जिससे पता चलता है कि मुख्य व्यापारिक केंद्र रहे थे। और इसके अलावा हड़प्पा संस्कृति के पतन के बाद नगर नियोजन लगभग भूल गए और नगर जीवन लगभग हजार वर्ष तक देखने को नहीं मिला। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी, क्योंकि सड़कें भी पक्की बनी हुई थी, चारों तरफ से सड़कें थी, जल का निकास था, स्नानागार था, प्रत्येक घर में कुआँ था। तो इस प्रकार की व्यवस्था जो साक्ष्य मिला है तो और लोथल में लोथल में डॉकयार्ड मिलने से यह भी पता चलता है कि यहाँ मुख्य व्यापारिक केंद्र रहा होगा। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि यह जो थी नगरीय सभ्यता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, हड़प्पाई लोगों हड़प्पाई लोगों की कृषि प्रौद्योगिकी का पर एक लेख लिखें। तो हड़प्पाई लोगों का मुख्य व्यवसाय कृषि था, वहाँ के लोग का मुख्य व्यवसाय कृषि था, कृषि पर लोग आश्रित थे। उत्खनन के दौरान अनाज के अनाज के दानों का पाया जाना इस ओर संकेत करता है। तो किंतु कृषि की विधियां का स्पष्ट जानकारी नहीं मिली है। खेतों के जोतने का संकेत मिले, जैसे हल का निशान जो मिला है, कालीबंग जोतने का संकेत कालीबंगन से जो मिले हैं। मुहर मुहरों पर वृषभ का चित्र पाया जाना भी इस ओर संकेत करता है। तो इस आधार पर पुरातत्वविदों ने अनुमान लगाते हैं कि खेत जोतने के लिए बैलों का प्रयोग होता था। कई स्थानों से मिट्टी के बने हल भी मिले हैं।
तो ऐसे भी प्रमाण मिले हैं जिससे यह पता चलता है कि दो फ़सलें एक साथ भी उगाया जाता था। मुख्य कृषि उपकरण कुदाल थी तथा फ़सल काटने के लिए लकड़ी के हत्थों पर पत्थर या फिर धातु के फलक लगाए जाते थे। अधिकांश हड़प्पा क्षेत्रों में सिंचाई के साधनों को विकसित किया गया था क्योंकि यह क्षेत्र अर्ध शुष्क प्रवृत्ति का है। सिंचाई के मुख्य साधन नहर और कुएँ थी। नहर और कुएँ से सिंचाई हुआ करता था। अफ़गानिस्तान में नहरों के अवशेष मिले हैं। प्राय सभी जगह कुएँ मिले हैं और धौलावीरा में जलाशय मिला है। धौलावीरा से जलाशय का साक्ष्य मिला है। तो संभवतः इस अनुमान से सिंचाई के लिए इन लोगों ने, उन लोगों ने इसका उपयोग इस प्रकार से अनुमान लगाया जाता है कि उपयोग नहरों से सिंचाई का व्यवस्था, सिंचाई किया जाता होगा और कुएँ से। तो सिंचाई हेतु इसमें जल संचय किया जाता होगा इस प्रकार का जलाशय में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, चर्चा कीजिए पुरातत्व, पुरातत्वविद किस प्रकार अतीत का पुनर्निर्माण करते हैं। तो कई बार अप्रत्यक्ष साक्ष्य का भी सहारा लेना पड़ता है और वे प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष साक्ष्य में समानता ढूंढते हैं। भोजन अथवा भोज्य पदार्थों की पहचान के लिए मिले अवशेषों में अन्न अथवा अनाज पीसने या फिर पकाने के यंत्र अथवा बर्तनों का अध्ययन किया जाता है। पुरातत्वविद पुरावस्तुओं को ढूंढकर उनका अध्ययन कर अतीत का पुनर्निर्माण करते हैं। पुरावस्तुओं की खोज उद्यम का आरंभ मात्र है। तो इसके बाद पुरातत्वविद अपनी खोजों को वर्गीकृत करते हैं। पुरातत्वविदों को संदर्भ की रूपरेखा भी विकसित करनी पड़ती है। शिल्प उत्पादन के केंद्रों की पहचान के लिए प्रस्तर, पिंड, औज़ार, तांबा, अयस्क जैसा कच्चा माल इत्यादि ढूंढते हैं। वर्गीकरण का एक सामान्य सिद्धांत प्रयुक्त पदार्थों जैसे पत्थर, मिट्टी, धातु, अस्थि से संबंधित होता है। किसी भी वस्तु को उसकी वर्तमान उपयोग से जोड़ा जाता है। संस्कृति एवं सामाजिक भिन्नता को जानने के लिए कई अन्य विधियों का प्रयोग करते हैं। समाधानों का अध्ययन ही एक ऐसा प्रयोग है। पुरातत्वविद किसी वस्तु, पुरावस्तु की उपयोगिता को समझने का प्रयास करके उत्खनन स्थल से भी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद अनुच्छेद आधारित प्रश्न है। निम्नलिखित अवतरण को ध्यानपूर्वक पढ़कर दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए।
एक आक्रमण के साथ तो डेडमैन लेन एक संकरी गली है जिसकी चौड़ाई तीन से छः मीट छः फीट तक प्रवर्तित है। वह बिंदु जहाँ यह गली पश्चिम की ओर मुड़ती है, चार फीट तथा दो इंच की गहराई पर एक खोपड़ी का भाग, एक वयस्क की छाती तथा हाथ के उसकी भाग की हड्डियाँ मिली है। ये सभी बहुत भुरभुरी अवस्था में थी। यह धड़ पीठ के बल गली में अड़ा हुआ, अड़ा पड़ा हुआ था। पश्चिम की ओर पंद्रह इंच की दूरी पर एक छोटी खोपड़ी के कुछ टुकड़े थे। इस गली का नाम इन्हीं अवशेषों पर आधारित है। John Marshall Mohenjodaro and the Indus Civilization 1931 से उद्दत 1925 में मोहनजोदड़ो के इसी भाग से 16 लोगों की अस्थि पंजर उन आभूषणों सहित मिले थे जो इन्होंने मृत्यु के समय पहने हुए थे। बहुत समय पश्चात 1947 में आर ई एम व्हीलर ने, जो भारतीय पुरा पुरातत्वविद सर्वेक्षण के तत्कालीन डायरेक्टर जनरल थे, इन पुरातत्विद साक्ष्यों का उपमहाद्वीप में ज्ञात प्राचीनतम ग्रंथ ऋग्वेद के साक्ष्यों के संबंध स्थापित करने का प्रयास किया। उन्होंने लिखा कि ऋग्वेद में पुर शब्द का उल्लेख है, जिसका अर्थ है प्राचीर, किला या गढ़। आर्यों के युद्ध के देवता इंद्र को पुरंदर अर्थात गढ़ विध्वंस कहा गया है, ये दुर्ग कहा है। तो पहले यह माना गया है, माना था कि ये मिथक मात्र थे। हड़प्पा में हाल ही में हुए उत्खनन माना परिदृश्य बदल दिया। यहाँ पर मुख्यतः न्याय प्रकार की एक बहुत विकसित सभ्यता पाते हैं, जिससे आप प्राप्त जानकारी के अनुसार विशाल किलेबंदियाँ की गई थी। यह दृश्य रूप से, सुदृश्य रूप से स्थिर सभ्यता कैसे नष्ट हुई? हो सकता है जलवायु संबंधी आर्थिक अथवा राजनीतिक ह्रास ने इसे कमजोर किया हो, पर अधिक संभावना इस बात की है कि जानबूझकर तथा बड़े पैमाने पर किए गए विनाश ने इसे अंतिम रूप से समाप्त कर दिया। यह मात्र संयोग ही नहीं हो सकता कि मोहनजोदड़ो के अंतिम चरण में आभास होता है कि यहाँ पुरुष, महिलाओं तथा बच्चों का जनसंहार किया था, किया गया था। पारिस्थितिक साक्ष्यों के आधार पर इंद्र अभियुक्त माना जाता है। I A M Wheeler Harappa 1946 ancient India journal 1947 के उदत 1960 के दशक में जॉर्ज डेल्स नामक पुरातत्वविदों ने मोहनजोदड़ो में जनसंहार के साक्ष्यों पर सवाल उठाया। उन्होंने दिखाया कि उन स्थान पर मिले सभी अस्थि पंजर एक ही काल के सम, एक ही काल से संबंधित नहीं थे। हालाँकि इसमें से दो निश्चित रूप से संहार के संकेत मिलते हैं, पर अधिकांश अस्थियाँ जिन संदर्भों में मिली है वह इंगित करती है कि ये अत्यंत लापरवाही तथा श्रद्धाहीन तरीके से बनाए गए समाधान थे। शहर के अंतिम काल के संबंध विनाश का कोई स्तर नहीं है। व्यापक स्तर पर अग्निकांड के चिन्ह नहीं है। चारों ओर फैले हथियारों के बीच कवचधारी सैनिकों के शव नहीं है। दुर्ग से जो शहर का एकमात्र किलेबंद भाग था, अंतिम आत्मक्षरण आत्मरक्षण के कोई साक्ष्य नहीं मिले। G F Dales the mythical massacre at Mohenjodaro partition 1964 से उद्धत, जैसा कि आप देख सकते हैं कि तथ्यों को सावधानीपूर्वक पुनर्निरीक्षण कभी-कभी पूर्ववर्ती व्याख्याओं को पूरी तरह से उलट देता है। तो अब क्वेश्चन है कि किस पुरातत्वविद ने एक साक्ष्य यह साक्ष्य प्रस्तुत किया है? तो जनरल मार्शल ने यह साक्ष्य अपनी पुस्तक Mohenjodaro and the Indus civilisation में दिया है। दूसरा क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता के विनाश के किस तर्क की ओर यह अनुच्छेद इशारा करता है? तो यह अनुच्छेद जो है, यह साक्ष्य हड़प्पा के विनाश में विदेशी हमलों की भूमिका की ओर इशारा करता है कि विदेशी हमला कोई इस प्रकार से नरसंहार किया है। इस अनुच्छेद से यही पता चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन इस प्रमाण को ऋग्वेद के साथ जोड़ता है और क्यों? तो R R E A Wheeler इस प्रमाण को ऋग्वेद के साथ जोड़ता है क्योंकि ऋग्वेद में पुर शब्द का उल्लेख है, जिसका अर्थ है प्राचीर, किला या गढ़। आर्यों के युद्ध के देवता इंद्र को पुरंदर कहा गया है, अर्थात गढ़ को विध्वंस करने वाला, किला को ढाहने वाला। इंद्र को कहा गया है किला को ढाहने वाला, पुरंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने और कैसे इनकी एक अलग व्याख्या की है? तो जॉर्ज डेल्स ने इस प्रमाण के विपरीत सिद्धांत का प्रतिपादन किया है और वो इस बात को मानने से हिचकते हैं कि यह हमला आर्यों ने किया था। वो इस बात को मानने से इनकार करते हैं। उनके अनुसार जो कंकाल यहाँ मिले हैं वो हड़प्पा काल के नहीं हैं। और जॉन डेल्स के का मानना है कि यह जो कंकाल है हड़प्पा काल का नहीं है। इस मात्रा में कंकाल मिले हैं तथा उनकी जो अवस्था है उसे, उससे यह भी कहा जा सकता है कि यह एक बूचड़ खाने का समाधान हो और किसी भी सब पर शस्त्र के घाव या फिर कोई हथियार जलने के अवशेष प्राप्त नहीं है। ये जॉर्ज डेल्स का मानना है। जॉर्ज डेल्स का मानना है कि कोई विदेशी आक्रमण या फिर कोई नरसंहार इस प्रकार से नहीं किया है, इसका कोई साक्ष्य नहीं है, शस्त्र का साक्ष्य नहीं है। तो इस प्रकार से इनका जॉन्स डेल्स का मानना है। तो ये थे आज के हमारे चैप्टर फर्स्ट से history twelve class twelve history chapter first से महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you.